जिला मुख्याले से 14 किलोमीटर दूर पदेडा के ग्रामीनों ने जिला पुलस और साथी CRPF के जवारों पर नकसल ऑपरेशन के नाम पर मारपीट फर्जी एंकाउंटर करने ज्वेसे कई आरोप लगाए हैं फोर्स की ज्याती के विरोध में सुमवार को बड़ी संख्या में जिला मुख्याले पहुचे ग्रामीनों ने कलेक्टर को आप बीती सुनाई और कारिवाई की मांगी है सरपर्च गुड़ू पोर्सा के साथ आई ग्रामीनों का कहना है कि सुरक्षा गर्ष्ट के नाम पर गाउं में अब जब भी CRPF या जुला बल के जवान आते हैं तो ग्रामीनों के घरों से निकाल कर उनसे पूछताच के नाम पर बरबरता की जाती है उन्हें लाद घूसे और बंदूकों के कूंदों से पीटा जाता है साथ ही ग्रामीनों के मुताबिक अधिकतर ग्रामीनों को हिंदी नहीं आती है इसके चलते जवानों द्वारा की जाने वाले सवाल उन्हें समझ में नहीं आते और इसे चुपे को गलत नजरी से देख कर जवानों का कहर उन पर तूटता है पीरिद ग्रामेडों ने कलेक्टर को एक ग्यापन भी सौपा है जिसमें उन लेख है कि साल 2005 से सलवा जुडूम के बाद से ही लगातार पुलस और अल्थ सैनिक बल के जवानों दुआरा उन्हें प्रताडित किया जा रहा है और नक्सली संदे में जवान उन पर बरबरता करते हैं और निजीता ने कई ग्रामेड सुरक्षा बलो के भैसे गाउन छोड़ का सीमा वृत्ती राज्यों में पलायन कर गए है और अब वो गाउन लोटना भी